Hello students, welcome back to our YouTube channel JK toppers academy. देख आप स्टूडेंट्स ने अगर यहाँ पर स्टडी जो है कंटिन्यू करनी है, जैसे कि यहाँ पर आपको मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, ठीक है, ये सब आपको यहाँ पर करवाया जाएगा, करंट अफेयर्स। आप लोग अगर पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली जो भी अपडेट्स होगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक यहाँ पर पहुँच सके, ठीक है। तो आज हम जो वीडियो यहाँ पर लेके आए हैं वो है यहाँ पर कि जेके पुलिस कांस्टेबल का जो रिटन एग्जाम हुआ था 2017-18 में, तो वो आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस करवाएंगे, साथ साथ में आप आंसर दीजिएगा ताकि आपको पता चल सके कि पहले भी आई थिंक आपने ये वीडियो देखी होगी, बट हम आपको यहाँ पर फिर से एक बार जो है यहाँ पर करवा रहे हैं ताकि यहाँ पर आप अपने आप को चेक कर सको कि आप कितनी प्रिपरेशन में हो। और जो 2022 में जो एग्ज़ाम हुआ था जेकेपी बॉर्डर बटालियन का, उसका भी जो है पेपर हम यहाँ पर लेके आएंगे, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। तो चलिए आज के हमारे यहाँ पर क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया गया है, विच कॉजेज मैक्सिमम पोल्यूशन। अब जो आपको इसमें से ऑप्शन दिए गए हैं, carbon dioxide, oxygen, nitrogen, carbon monoxide, इसमें कहा गया है कि मैक्सिमम पोल्यूशन का कारण क्या है। कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है या कार्बन मोनोऑक्साइड है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये मैक्सिमम पोल्यूशन का कारण है, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आपको पूछा गया है, which one of these medicine is used for treating acidity. अब किसी को एसिडिटी हुई हो, ठीक है ना, तो उसके लिए कौन सी मेडिसिन ऑप्शन में से यूज़ की जाती है, जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं इसी में से आपको बताना है, ठीक है। तो एसिडिटी के लिए फर्स्ट ऑप्शन एंटीबायोटिक, एनालाइजिक या फिर एंटासिड या फिर आपका जो है यहाँ पर एंटीसेप्टिक, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर है, जल्दी से जो है अपना यहाँ पर मुझे बताएं कि आपका सही आंसर क्या है इसमें। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एंटासिड, ठीक है। ये जो है ये मेडिसिन यूज़ की जाती है एसिडिटी के लिए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपके पास कि ज़ेब्रा लाइंस का मतलब क्या है, किस लिए होती है ज़ेब्रा लाइंस। तो ज़ेब्रा लाइंस आपको पता होना चाहिए, ये होती है पेडिस्ट्रियन क्रॉसिंग के लिए, ठीक है, जो बनी होती है वहाँ पर ज़ेब्रा लाइंस रोड में, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किडनी का फंक्शन क्या है। ये तो सबको पता होना चाहिए कि किडनी का जो फंक्शन है वो है एक्सक्रिएशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, insulin is use in treatment of, question number five, इसका आंसर जो है वो है डायबिटीज़, यानी कि इंसुलिन जो है वो यूज़ की जाती है डायबिटीज़ के लिए। अब आप लोग कहेंगे कि मैम ये पेपर तो बहुत ईजी है। देखिए ईजी नहीं है, पिछली बार भी जो 2022 में border battalion women border battalion का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी कुछ यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो थे वो ईजी थे, और ईजी में बच्चे क्या करते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है, ठीक है। इसलिए ईजी मत कहिए, आपको जितना आता है आप उतना देखिए, ठीक है, कितना स्कोर जो है आपका यहाँ पर आता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, oxygen in human body is transported by, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में जो ऑक्सीजन आती है वो किसके द्वारा आती है, लंग्स के द्वारा आती है या फिर ब्लड के द्वारा या नर्व्स या मसल्स के द्वारा। तो ऑक्सीजन जो ह्यूमन बॉडी में आती है उसका मतलब है ब्लड के द्वारा। ऑप्शन बी जो है आपका सही आंसर है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है blood pressure is measured by. तो ब्लड प्रेशर जो अगर हमें नापना हो, ठीक है, हमारा बीपी जो है अगर हमें नापना हो तो उसके लिए कौन सा मेजरमेंट जो है हम यहाँ पर लेते हैं, उसका सही answer option number C sphygmomanometer, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, which is the correct statement below. अब इनमें से आपको पता है फोर्स की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए सबसे पहले, क्योंकि यहाँ पर जो है फोर्स की स्टेटमेंट पूछी है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है। तो इसका ऑप्शन जो है वो है option number A, the force with which the earth attract all object towards itself is called gravitational force. Done. Next question है, a dash is the smallest structural and functional unit of life, यानी कि स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर बताना है कौन सा है। जो स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर है वो है हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सेल। सेल जो है वो बिल्कुल छोटा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए माइक्रोस्कोप इज. अब माइक्रोस्कोप की डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए कि माइक्रोस्कोप होता क्या है। अब आप यहाँ पर ही देख लीजिए कि जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं क्या इनमें से जो सही है वो कौन सा ऑप्शन होगा। जैसे फर्स्ट ऑप्शन दिया है कि इंस्ट्रूमेंट, जो हम, जो माइक्रोस्कोप है वो क्या छोटी सी चीज़ को बड़े में दिखाता है, या इंस्ट्रूमेंट टू बिग ऑब्जेक्ट, जो बड़ी चीज़ है उसको मैग्नीफाई करता है, ठीक है ना। इस तरह से जो है ये आपको बताए गए हैं। तो सी ऑप्शन भी जो दिया गया है view small object by keeping, अगर हम रखेंगे डिस्टेंस में तो क्या हमें वो दिखेगा नहीं। इसका ऑप्शन नंबर सही जो है वो है instrument to view small object by magnify them, ठीक है। वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि नेक्स्ट जो है वो भी आपके लिए लेके आएंगे जो 2022 में एग्जाम हुआ था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है इलेक्ट्रोप्लेटिंग सेव्स। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या सेव करता है? The metal from corrosion, the plastic from melting, clothes from ironing, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो आपका सही option option number A, the metal from corrosion, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फॉरेस्ट जो है वो प्रोवाइड करता है लोकल पीपल को, क्या क्या प्रोवाइड करता है? Fodder, herbs, fruits and nuts, या फिर D all of the above. तो फॉरेस्ट आपको पता है जंगल में जो है फॉडर भी होते हैं, हर्ब्स भी होते हैं, फ्रूट्स एंड नट्स भी होते हैं, तो यानी कि ऑल ऑफ द अबव इसका सही आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है a positively charge particle that is present in the nucleus of every atom is. तो पॉजिटिवली चार्ज करता है वो कौन सा न्यूक्लियस है वो आपको बताना है जो हर एक एटम में होता है, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन या इनमें से कोई भी नहीं। तो थर्टीन क्वेश्चन का जो आंसर सही है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रोटॉन, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉटनी। बॉटनी के लिए अगर आप लोगों ने बॉटनी आपको पता हो या किसी ने बॉटनी में स्टडी की हो तो उसको पता होना चाहिए कि बॉटनी में कौन से जो है, अ, अ, स्टडी करते हैं, किसके लिए स्टडी करते हैं, एनिमल्स के लिए, नॉलेज प्लांट्स के, बर्ड्स के या फिर इंसेक्ट्स में। तो बॉटनी की जो स्टडी है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्लांट्स की इसमें स्टडी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Syed Alt Bukhari is the member in J and K state for.
ठीक है, तो सैयद अल्ताफ बुखारी जो है वो मेंबर हैं जे एंड के स्टेट फॉर किसके लिए, ये उस टाइम का क्वेश्चन पूछे गए हैं 2018 के, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर था वो था ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एजुकेशन। पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है, the constituent assembly of J and K ratified the accession of state to India on. Constituent assembly J and K में रेटिफाइड कब हुई थी? ये हुई थी सिक्सटी, सिक्स फेब 1954 में, ठीक है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, which of the district of Jammu share its border with Himachal. ये क्वेश्चन का आंसर आप मुझे देंगे। अब आप यहाँ पर देखेंगे, आप स्टूडेंट्स कहते हैं ईजी है, ईजी है, अब आप मुझे ये बताएंगे कि ये क्वेश्चन कितना ईजी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, the largest district in terms of area in J and K state is, ठीक है, अभी तो फिलहाल यूटी बन चुकी है, और लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी है एरिया वाइज में, ये क्वेश्चन भी आपने हमें बताना है। सेवनटीन और क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर वहां पर लिख के मुझे भेजिए। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, the gateway of J and K is. अब गेटवे का, जो जे एंड के का गेटवे है वो कौन सा है, इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर 19 का जो क्वेश्चन, अ, सही है वो है लखनपुर, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following soil is suitable for growing saffron. Saffron के लिए कौन सी सॉइल जो है वो सही रहेगी उसको ग्रोइंग करने के लिए, तो इसका सही answer option number C, Karewa soil, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट है, India is the second largest producer of silk in the world after. तो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर सिल्क <clears throat> जो पूरे वर्ल्ड में है कौन सा है, ऑप्शन नंबर जो आपका सही है option number China. Next question, the pashmina wool is obtained from which of the following livestock. तो इसमें से पश्मीना वॉल, अ, वूल का आपको बताना है कौन सा लाइव स्टॉक है, तो वो किससे बनता है, ऑप्शन नंबर जो आपका सही है गोट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 है, the main animal species the Dachigam national park is famous for. तो डाचीगाम नेशनल पार्क जो फेमस है वो किसके लिए है, वो है आपके पास ऑप्शन नंबर सी हैंगुल, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following place in the state of J and K does not have a civil airport. तो ये आपको पता होना चाहिए, फिलहाल तो अभी आपको पता है यूटी बनी है। तो 24 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, करगिल में जो है सिविल एयरपोर्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुल का मतलब क्या है, flower in which, uh, the following language. अब गुल का मतलब है ये एक फ्लावर है और इसको किस लैंग्वेज में बोला जाता है, कश्मीरी, डोगरी, संस्कृत या फिर पर्शियन। तो 25 का जो आंसर सही है वो है पर्शियन लैंग्वेज में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका जो सही आंसर है यूएनओ का headquarter is New York. Twenty seventh question, which of the following mark the end of the winter season. तो कौन सा मार्क आता है आपको पता होना चाहिए, वो है आपके पास ऑप्शन नंबर ए यानी कि लोहड़ी, ठीक है। कहा जाता है कि लोहड़ी के बाद जो है वो ठंड कम हो जाती है। चलिए अब इस बार तो बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है ना, कश्मीर वालों को तो पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is known as father of Kashmiri ghazal. अब ऑप्शन में से जो आपको दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है कि कश्मीरी गज़ल, अ, जो है, अ, इनको कहा जाता है नाउन ऑफ फादर, वो नाम क्या है। तो इसमें जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर 28 यानी कि रसूल मीर।
ठीक है। State of J and K has number of district जो कि यूटी है तो कितनी है? ट्वेंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है state of J and K consist of how many Lok Sabha constituency, तो कितनी है? <clears throat> फिलहाल उस टाइम का क्वेश्चन पूछा गया तो उसी टाइम का क्वेश्चन जो है सॉल्व करेंगे। तो थर्टी का जो ऑप्शन नंबर सही है वो ऑप्शन नंबर है सी सिक्स, ठीक है। State of J and K has unicameral legislature या बाई कैमरल या बोथ ऑफ द अबव या नन ऑफ द अबव। तो थर्टी वन का जो क्वेश्चन नंबर सही है वो है बाई कैमरल लेजिस्लेचर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है director general of police of the state of J and K is 2017-18 में पूछा गया है। याद रखो आपको ये नहीं है कि रिसेंटली 24 में ही पूछा जाए, ठीक है ना, आपको ये भी हो सकता है कि 2017-18 का पूछा जाए कि डीजीपी उस वक्त कौन था, तो क्या बताओगे आप? आप तो पहले ही बोल रहे हो कि ये तो जो क्वेश्चंस हैं इसके ऑप्शन जो है वो गलत हैं। क्यों? क्योंकि ये 2017-18 में ही आया था, ठीक है। फिलहाल अभी की रिसेंटली की बात नहीं कर रही हूँ। तो उस वक्त के डीजीपी जो थे वो थे 32 का जो ऑप्शन नंबर सही है वो है doctor S P Vaid. 33 question है for floriculture deals with, floriculture किससे डील करता है? तो फ्लोरिकल्चर जो है ये डील करता है ऑप्शन नंबर सी फ्लावर से, ठीक है। ऐसे याद करिए फ्लोरी, फ्लोरी मतलब फ्लावर, फ्लावर, ठीक है, इस तरह से। अच्छा अब बताएं कि एसडीआरएफ की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। एसडीआरएफ किस पर स्टैंड है? एसडीआरएफ की जो फुल फॉर्म है वो है state disaster response force. Next question है डबल हम्प कैम्पल कैमल जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, जिनकी दो पीठ होती हैं कैमल्स की, तो वो कहाँ पर पाए जाते हैं? इसका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है ले में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है which is the second coldest inhabited place in the world, तो सेकंड कोल्डेस्ट कौन सी है? भाई सेकंड कोल्डेस्ट जो है वो है Drass. Which is the least populous district of the J and K, जो कि यूटी है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपके पास ऑप्शन नंबर सी डोडा, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है which of the following is the largest mode of transportation in J and K, तो लार्जेस्ट मोड पे कौन सी जो है रोड है, वाटर है, एयर है या रेल है? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि रोड। अभी यार रोड से इतना कौन जाएगा, ठीक है ना। अब जैसे आपको पता है कि एसएससी जीडी के यहाँ पर एग्जाम हो रहे हैं, जिनका एग्जाम जम्मू में था वो बेचारे जा रहे हैं अमृतसर, है ना। तो अमृतसर कैसे जाओगे आप? तो सोचोगे कि जल्दी पहुंच जाएं, तो बाय रोड से जाओगे तो आपको टाइम लगेगा, ट्रेन से जाओगे तो थोड़ा जो है टाइम जो है वो काम हो जाएगा, ठीक है ना, एज्यूम करोगे। चलिए अगला क्वेश्चन है जलियांवाला बाग जो है वो कहाँ पर है? अब जो अमृतसर गए हैं उनको पता है जलियांवाला बाग कहाँ पे है, जिनका एग्जाम है तो यानी कि कहाँ पे है, Amritsar. MNC stand for, MNC जो है ये इसका फुल फॉर्म जो है वो क्या है वो आपको पूछा गया है। तो फोर्टी क्वेश्चन का जो आंसर सही है वो है option number C, multinational corporation भी है और मल्टीनेशनल कंपनी भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who lead the civil disobedience movement in India, तो किसने लीड किया था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इंडिया में? तो ये क्वेश्चन, ये आंसर जो है इसका महात्मा गांधी। डीपेस्ट लेक बता दीजिए हमें जे एंड के की कौन सी है डीपेस्ट लेक, जल्दी से जल्दी आंसर बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the founder of the Mughal dynasty in India, तो ये पता होना चाहिए क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन जो है फाइट बैटल्स वगैरह ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इसका आपको पूछा है मुगल डायनेस्टी का फाउंडर कौन है, तो इसका जो है वो है option number A Zahiruddin.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है people in the world mostly follow which the following religion. तो अब जो लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वर्ल्ड में कौन से रिलीजन के हैं वो पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी क्रिश्चियनिटी, ठीक है। टीचर डे कब होता है भाई? फाइव सितंबर, ठीक है। टीचर डे कब होता है? फाइव सितंबर। महात्मा गांधी को किस नाम से जाना जाता था? महात्मा गांधी को जाना जाता है फादर ऑफ द नेशन, ठीक है। और ये आज के हमारे क्वेश्चन थे फोर्टी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हम हंड्रेड कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ student. Bye bye, take care.